चंदौली में 7 दिसंबर को बसंतपुर गांव और विश्व सुंदरी गांव के नाले के विवाद को लेकर उठा मामला शांत होने का नाम नहीं ले रहा। पुलिस द्वारा एक तरफा कार्रवाई से नाराज होकर मृतक के परिजनों ने एसपी कार्यालय में नारे लगाए। पुलिस के वादे के मुताबिक 48 घंटे में नामजद अभियुक्तों को सलाखों के पीछे भेजने का वादा करने वाली पुलिस ने इस मामले में सिर्फ दो लोगों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। वहीं मृतक के परिजनों ने सिर्फ दो लोगों की गिरफ्तारी से नाराज होकर पुलिस अधीक्षक कार्यालय में जिला प्रशासन के खिलाफ नारेबाजी की और पुलिस प्रशासन पर एक तरफा कार्यवाही का आरोप भी लगाया। वहीं पुलिस अधीक्षक का कहना है कि किसी तरह का कोई हंगामा नहीं हुआ है।
मामला नहीं था, एक बसंतपुर गांव में घटना हुई थी सात तारीख को, जिसको लेकर के दोनों पक्षों से मुकदमे लिखे गए हैं और उसी में एक पक्ष के लोग जिनका कहना है कि वो लोग मार भी खाए थे और उनके लोग कुछ गिरफ्तार हुए हैं, तो उसी के संबंध में विरोध करने आए थे कि निष्पक्ष कार्रवाई की जाए। तो मैंने उन्हें पूरी तरह आश्वस्त कर दिया है, बिल्कुल पुलिस निष्पक्ष है। नहीं, अन्यायपूर्ण दोनों पक्ष जो है अपने अपने हिसाब से मांग रहे थे, मान रहे थे। चूँकि जब पुलिस किसी को गिरफ्तार करती है तो जो उस पक्ष के लोग होते हैं उन्हें लगता है कि हमारे पक्ष को छोड़ दिया जाए।
बड़ा सवाल ये उठता है कि महज छोटे से विवाद पर ही मारपीट अब राजनीति में तब्दील हो गई है। जिस तरह से दोनों पक्ष पुलिस पर एक तरफा कार्यवाही की बात कर रहे हैं, उससे कहीं न कहीं पुलिस की कार्यप्रणाली पर सवाल तो उठते ही हैं। चंदौली से प्रदीप शर्मा, Punjab Kesari TV.